युहन्ना का प्रकाशित वाक्य नौमा अध्याए और जब पांचवे स्वर्ग दूत ने तुरी फूकी, तो मैंने स्वर्ग से प्रत्वी पर एक तारा गिर्त हुआ देखा, और उसे अथा कुंड की कुंजी दी गई, और उसने अथा कुंड को खोला, और कुंड में से बड किसी शक्ती दी गई, और उनसे कहा गया कि ना प्रत्वी की घास को, ना किसी हरियाली को, ना किसी पेड को हानी पहुचाओ, केवल उन मनुष्यों को, जिनके माथे पर परमेश्वर की मुहर नहीं है, और उन्हें मार डालने का तो नहीं, पर पांच महिने तक लोगों को प धिकार दिया गया, और उनकी पीड़ा ऐसी थी, जैसे बिच्छू के डंक मारने से मनुष्य को होती है, उन दिनों में मनुष्य मुरत्यू को ढूडेंगे और न पाएंगे, और मरने की लालसा करेंगे, और मुरत्यू उनसे भागेगी, और उन टिड्डियों के आकार लड सिहों केसे थे, और वे लोहे किसी जिलम पहिने थे, और उनके पंखों का शब्द ऐसा था, जैसा रथों और बहुत से घोनों का जो लडाई में दोडते हों, और उनकी पूँच बिच्छूों किसी थी, और उनमें डंक थे, और उन्हें पाँच महिने तक मनुष्यों को द पद्दोन और युनानी में अपुलियोन हैं। और वे चारों दूद खोल दिये गए, जो उस घड़ी और दिन और महिने और वर्ष के लिए मनुष्यों की एक तिहाई के मार डालने को तयार किये गए थे, और फौजों के सवारों की गिंती बीस करोड थी, मैंने उनकी गिंती सुनी, और मुझे इस दर्शन में घोले और उनके ऐसे सवार दिखाई दिये, जिनकी जिल में आग और धूमर कांत और गंधक किसी थी, और उन घोलों के सिर, सिहों के सिरों के से थे, और उनके मुह से आग और धुआ और गंधक निकलती थी, इन तीनों मरियों, अर्थात आग और धुएं और गंधक से, जो उसके मु निकलती थी, मनुश्यों की एकतिहाई मार डाली गई, क्योंकि उन घोलों की सामर्थ उनके मुह और उनकी पूछों मेः थी, इसलिए की उनकी पूछें सांपों की सी थी, और उन पूछों के सिर भी थे, और इनी से वे पीडा पहुँचाते थे, और बाकी मनुश्यों ने जो उन मरियों से न मरे थे अपने हाथों के कामों से मन न फिराया, कि दुष्टात्माओं की और सोने और चांदी और पीतल और पत्थर और काठ की मूर्तों की पूजा न करें, जो न देख न सुन न चल सकती हैं, और जो खून और टोना और चार और चोरियां उन्होंने की थी, उन से मन न फिराया.